नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की इस वीडियो में स्टूडेंट अपन चर्चा करने वाले हैं जो नीट की तारीख को लेकर स्टूडेंटों में काफ़ी दिन से एक उत्साह बना हुआ था। स्टूडेंट सोच रहे थे कब नीट का एग्जाम होगा 2021 के लिए। तो दोस्तों सबसे बड़ी इन्फॉर्मेशन आ गई है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, ये दोस्तों बारह मार्च को रिलीज किया गया है। इसमें स्पष्ट दे रखा है कि दी नीट के जो एग्जाम होगा, जितने भी इसमें कोर्सेज हैं, B M S, M B B S, B D S, B U M S, B H M S, यहाँ तक कि नर्सिंग के जितने भी रेस्पेक्टेबल कॉलेज हैं उन सब में एडमिशन इस बार, चाहे वो एम्स हो या फिर वो जिपमर का हो, सब में जो एडमिशन होगा स्टूडेंट वो नीट के एग्जाम के ही अकॉर्डिंग होगा और आपको नीट के एग्जाम के द्वारा ही सब मेडिकल कोर्सों में एडमिशन होगा। इसके अलावा दोस्तों अपन बात करते हैं कि इसकी डेट कब अनाउंस की गई है। तो अपन डेट की बात करते हैं तो नीट दोस्तों 2021 वाला जो एग्जाम है वो 11 लैंग्वेजों में किया जाएगा, इंक्लूड हिंदी और इंग्लिश। और दोस्तों पेन पेंसिल मोड पे होने वाला है, 1 अगस्त संडे को ये आपका एग्जाम होगा। अभी इसमें टाइमिंग डिसाइड नहीं की है, टाइमिंग का दोस्तों तब आएगा जब आपके फॉर्म फिल स्टार्ट हो जाएगा। इसके अलावा नीचे के पैराग्राफ में मैं आपको बता देता हूँ द इंफॉर्मेशन बुलेटिन, जो दोस्तों इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है वो आपको जैसे ही आपका, अ, फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा तब आपके सामने आ जाएगी। उसमें सब कुछ लिखा होगा कि क्या क्या क्राइटेरिया है, एज क्या चाहिए, रिजर्वेशन कितना है, इसके अलावा कैटेगरीज ऑफ सीट कितनी है, एग्जामिनेशन फीस कितनी है, सिटी ऑफ एग्जामिनेशन क्या है, स्टेट कोड क्या है, ईटीसी जितनी भी ये जो सेकेंडरी चीज़ें ये आपको बुलेटिन जल्दी ही जारी कर दिया जाएगा। आप इसके लिए दोस्तों N T A NEET dot net की एग्जाम जो साइट है इस पर आप विजिट करते रहिएगा। और इसके अलावा जो भी दोस्तों स्टूडेंट या पेरेंट्स इसमें इंटरेस्टेड हैं, ऑफिशियल इसकी साइट को निरंतर विजिट करते रहिएगा। इसके अलावा स्टूडेंट 1 अगस्त आपके लिए ज़्यादा अधिक समय नहीं है, केवल आपके पास दोस्तों अगर बात करते हैं तो 140 डेज हैं, जो कि नीट निकालने के लिए इतना कम समय भी नहीं है। जिन स्टूडेंटों की ऑलमोस्ट पहले कुछ तैयारी है या नहीं है, अगर कुछ स्टूडेंट अगर जीरो से भी अब अपना, अ, सेटअप स्टार्ट करना चाहते हैं या तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों, तो बहुत दिन होता है, 140 दिन अप्रोक्स। अभी दोस्तों आपके पास 4.5 मंथ है और 4.5 मंथ में मैंने इतिहास बदलते हुए देखा है। अरे आप तो सिलेक्शन लेने की बात कर रहे हो, 140 दिन अगर कोई स्टूडेंट पर डे 10 घंटे अगर मन से पढ़ ले तो दोस्तों आप पहली रैंक लेके आ सकते हो। सिलेक्शन तो बहुत छोटी चीज़ हो जा सकती है। जिस कॉलेज में आप अपने मन से जाना चाहते हो, जो आपका फेवरेट कॉलेज है या फिर जो आपका ड्रीम कॉलेज है, आप उसमें जा सकते हो। अब आपको समय बर्बाद नहीं करना दोस्तों। अगर अब आप एक दिन बर्बाद कर दो, समझो एक दिन बर्बाद करने के बाद आप 10,000 स्टूडेंटों से पीछे रह गए, तो अब आपके पास समय भी आ गई है। जो स्टूडेंट ये सोच रहे थे कब एग्जाम होगा, जो समय के लेके इतने अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पा रहे, तो दोस्तों अब आप जुड़ जाइए और अब आपको समय वेस्ट नहीं करना है। और इन स्टूडेंटों के लिए मैं ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगा और आपके अच्छे भविष्य की कामना करता हूँ। अब मैं चाहूँगा कि जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं सबको अच्छा कॉलेज मिले और आप अपने माँ बाप का और देश का सपना पूरा करें और नाम रोशन करें। मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। और इसके अलावा स्टूडेंट्स मैं आपको एक बात और वीडियो खत्म करने से पहले बता देता हूं, हर साल नीट के स्टूडेंट मेरे काफ़ी संपर्क में रहते हैं और इनके लिए समय समय पर मैं टेस्ट या फिर ओल्ड पेपर या फिर जो भी स्टडी मटेरियल होता है वो मैं उपलब्ध कराता हूँ। अगर दोस्तों आप भी इस चीज़ से जुड़ना चाहते हैं तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इसको मैं आपको जोड़ दूंगा, seven three five seven two two one two two four. दोस्तों इस व्हाट्सएप नंबर पर आप जुड़ सकते हैं, मुझे अपना नाम लिख के भेज दीजिएगा, लिख दीजिए Neet 2021, मैं आपको लिंक सेंड कर दूंगा, जिससे कि कोई भी इंफॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन मेरे पास आएगी वो मैं आपके लिए सबसे पहले उपलब्ध कराऊंगा। तो दोस्तों मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। जैसे कोई अपडेट मेरे साथ आएगी मैं आपके लिए एक वीडियो के माध्यम से प्रस्तुत करूंगा। तो आज के लिए स्टूडेंट्स इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।